दोस्तों, गोवा में मेरा दूसरा दिन है, पर बीच में बैठने के बजाय मैं आपके लिए वीडियोस लेकर आता हूँ। रोज़ तीन चार दिन के लिए यहाँ पर हूँ। मयंक खत्री को कल हमने पचास डॉलर का इनाम दिया था, क्योंकि मयंक मयंक खत्री हमारे गिव अवे के विनर्स थे। इन्होंने वीडियो ध्यान से सुनी, वीडियो से ज्ञान प्राप्त किया, अंत में पूछे गए गिव अवे सवाल का उत्तर दिया और कम्युनिटी में कमेंट्स में, यूट्यूब में नीचे जो हमें कमेंट्स आते हैं, लोगों के प्रश्न आते हैं, उनके उत्तर दिए। अगर आप भी पचास डॉलर जीतना चाहते हैं तो आप इन सवालों के उत्तर दें। अगले शनिवार को आप भी विजेता हो सकते हैं। आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा उत्साहजनक है। मैंने मैंने अपना सारा काम छोड़कर आपके लिए सिर्फ ये चार्ट, जो कि total market cap excluding Bitcoin and Ethereum का एक ब्रेकआउट देखा, I feel क्योंकि ज़्यादातर आप में से लोग जो हैं वो ऑल्ट कॉइन्स होल्ड करके बैठे हुए हैं, खतरनाक alt coins, risky alt coins जिन पे लॉस है, जिनमें आपको डर लगता है। जब ये चार्ट ब्रेक हुआ, मुझे लगा कि अब आपको पता होना चाहिए कि ऑल्ट कॉइन मार्केट में इतना बड़ा बूम अनलॉक हुआ है कि आपको ये वीडियो अंत तक देखनी पड़ेगी, समझना पड़ेगा और आप इस वीडियो के अंत में संतुष्ट होकर जाएंगे कि अब आज से वो समय शुरू होता है जब ऑल्ट कॉइन्स में वो पंप आएगा जो हमेशा चार साल हो गए हैं देखे हुए। मुझे याद है अभी भी कोविड के दौरान जब सारी दुनिया अनलॉक थी, लॉक लॉकडाउन में थी, उस समय ऑल्ट कॉइन जो पंप हुआ करते थे, करदानो एक महीने में 300 परसेंट, चार सौ परसेंट, सोलाना एक महीने में पाँच सौ, छः सौ परसेंट, डोज कॉइन एक महीने में दो हज़ार परसेंट, वो भी ऑलरेडी जब वो दस गुना हो चुका था उसके बाद भी। तो अनलिमिटेड, अनस्टॉपेबल जो पंप आते हैं ऑल्ट कॉइन्स में, वो इस total market cap excluding Bitcoin and Ethereum के ब्रेक आउट के बाद आते हैं। वो ब्रेकआउट हो चुका है, उसको समझने के लिए वीडियो अंत तक देखिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइएगा ताकि मैं गोवा, इंडिया, बाहर कहीं पर भी हूँ, मैं आपके लिए वीडियो समय पर बनाऊँ। और ये वीडियो अगर आप समय पर नहीं देखते हैं तो कई बार इनके अर्थ निकल जाते हैं, क्योंकि मैं कई बार ऑल्ट कॉइन्स के बारे में बात करता हूँ, कभी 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 बिटकॉइन के ट्रेड के बारे में बात करता हूँ, कभी कभी जनरल बातें भी करता हूँ। तो जनरल बात मेरी ये कहती है कि अब जो है आज मंडे हो चुका है, आज अनफॉर्चुनेटली यूएस के अंदर अवकाश है, यूएस के अंदर स्टॉक मार्केट नहीं खुलेगी, तो ज़्यादा इंस्टीट्यूशंस की वॉल्यूम पता नहीं होगी कि नहीं मार्केट में देखेंगे। बट मेरा मानना है, जो मैं आपको पिछले पूरे वीकेंड कहता रहा कि बिटकॉइन के प्राइस के अंदर जो कंटिन्यूएशन पैटर्न, जो बुल फ्लैग बन रहा है, वो एक गारंटी ऑलमोस्ट है हमारे सामने कि पचपन हज़ार डॉलर का प्राइस बिटकॉइन का जाना चाहिए इस हफ्ते के अंदर अंदर। तो इस समय कोई मूर्ख ही होगा पहली बात जो बिटकॉइन को बेचेगा जब आपको पता है पचपन हज़ार आने वाला है। और दूसरी बात, जब बावन हज़ार के प्राइस से पचपन हज़ार का प्राइस जाता है, यानी कि करीब करीब छः सात परसेंट का पंप आता है, तो ऑल्ट कॉइन्स, अच्छे ऑल्ट कॉइन्स के अंदर तीस चालीस परसेंट का पंप आने की गुंजाइश यहाँ पर होती है। और हम देख भी रहे हैं कई बार आपकी आंखों के नीचे से वो प्राइस निकल जाता है जो मैं आपको बता रहा हूँ। जैसे कि मैटिक अगर हम देखें पिछले तीन दो हफ्ते के अंदर अंदर चालीस परसेंट ऊपर गया है, सोलाना ने छिहत्तर डॉलर से एक सौ बीस डॉलर पर एक सौ पंद्रह डॉलर की वापसी की है। तो आप सोचिए, हो सकता है कि आप जिस ऑल्ट कॉइन को लेकर बैठे वो ना पंप हुआ तो, बट इस वीडियो के अंत तक आप ज़रूर मानेंगे कि मैं उदाहरण भी दूंगा कुछ और ऑल्ट कॉइन्स के जो छोटे हैं पर वो अच्छा मोटा पंप करने वाले हैं। तो पचपन हज़ार निश्चित है इस हफ्ते। आज शायद वॉल्यूम कम रहे, बट मेरा मानना है कि आज यूएस की मार्केट खुलने पर हम बड़ी छलांग लगा लेंगे, जो बड़ी छलांग हमारी पेंडिंग है। बिटकॉइन काफ़ी ऑलमोस्ट लगा लें तो बीस फोर आवरली कैंडल साइडवेज कर चुका है, यानी कि करीब करीब अस्सी घंटे यानी तीन साढ़े तीन दिनों से हम लोग बावन हज़ार की सपोर्ट के ऊपर ही हैं। हाँ, थोड़ा सा ऊपर रहते हैं, कभी नीचे रहते हैं, बट मोर और लेस पूरा वीकेंड हम इस सपोर्ट के ऊपर रहे हैं। मैं आपको स्टॉक मार्केट की जानिब भी एक ऐसी खबर दूंगा जिससे स्टॉक मार्केट, एनवीडिया, मैं सीधे ही बता देता हूँ, एनवीडिया का रिजल्ट आने वाला है। एनवीडिया इस समय स्टॉक मार्केट को सबसे ज़्यादा ड्राइव कर रही है और एनवीडिया का रिजल्ट कैसा रहेगा बिटकॉइन के लिए वो भी मैं आपको ज़रा पाँच सात मिनट के अंदर बताता हूँ। जैसे मैंने कहा आज की वीडियो थोड़ी लंबी होगी तो थोड़ा ध्यान से देखिएगा, बट मेरा मानना है कि स्टॉक मार्केट के लिए भी एनवीडिया के जो अर्निंग्स रिजल्ट आने वाले हैं स्टॉक मार्केट से ज़्यादा बिटकॉइन के लिए वो बहुत यूजफुल रहने वाला है। I think Bitcoin will have a massive pump जैसे ही एनवीडिया के, एनवीडिया एक चिप कंपनी है जो एआई से रिलेटेड चिप्स बनाती है। वो मैं आपको बता दूं कि पिछले तीन महीने में शायद वो तीन गुना हो चुका है प्राइस और उसकी मार्केट कैप गूगल और अमेजॉन को पीछे छोड़ चुकी है। तो आप लगा सकते हैं कि एनवीडिया इस समय बिट स्टॉक मार्केट को कितना पंप दे रहा है और स्टॉक मार्केट के पंप कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं तार उसके बिटकॉइन से जुड़े होते हैं, चाहे सीधे तार हों चाहे उल्टे तार हों, उसके बारे में हम अभी बात करेंगे। But overall I think money supply, macro economics, despite कि हमारी इन्फ्लेशन जो है अच्छी नहीं आई, डिस्पाइट कि हमारी पीपीआई अच्छी नहीं आई, पर याद रहे कि आज इसी हफ्ते जो है फेड के मिनट्स भी आने हैं, तो that will be good thing. पलटते हैं, थोड़ा घूमते हैं Ethereum की तरफ। Ethereum ने अपना बहुत क्रिटिकल अट्ठाईस सौ पचास का रेजिस्टेंस ब्रेक कर दिया, ये बहुत ही अच्छी खबर है। और अट्ठाईस सौ पचास का रेजिस्टेंस ब्रेक करने के बाद अब वो उनतीस सौ बानवे ऑलमोस्ट तीन हज़ार की तरफ अग्रसर है। और आपने nine out of ten times हमारे चैनल पर देखा है, जब हम एक लेवल तोड़ देते हैं कन्विंसिंगली तो इट इज़ ऑलमोस्ट सर्टेन कि हम तीन हज़ार पर जाएंगे। जैसे कि बिटकॉइन के लिए भी ऑलमोस्ट सर्टेन है कि हम पचपन हज़ार पर जाएंगे। और जब बिटकॉइन हल्का सा दो चार पाँच परसेंट ऊपर जाता है, Ethereum भी अच्छा खासा पाँच सात आठ दस परसेंट जा रहा है। Look at this green chart, हर एक ऑल्ट कॉइन कम से कम उतना बढ़ता है जितना बिटकॉइन और Ethereum बढ़ते हैं, और हो भी क्यों ना। और ये तो सिर्फ शुरुआत है। जैसे मैंने आपको कहा, मैं आपके सामने एक बैंड बनाने वाला हूँ, रिग्रेशन बैंड, या आपके सामने एक चार्ट पेश करने वाला हूँ जिसमें मैं चार मिनट बिताऊंगा, बट आपका देखना बहुत ज़रूरी है। ये दो सौ सैंतीस बिलियन डॉलर की जो मार्केट कैप है, ये ऑल्ट कॉइन्स की मार्केट कैप है, यानी कि crypto market cap excluding top ten in fact ये छोटे ऑल्ट कॉइन्स की मार्केट कैप है, जिसमें से सोलाना भी निकाल दीजिए, मैटिक भी निकाल दीजिए, शिबा इनू भी निकाल दीजिए, छोटे ऑल्ट कॉइन्स की मार्केट कैप है वीकली टाइम फ्रेम पर सिर्फ दो सौ सैंतीस बिलियन डॉलर, यानी कि क्रिप्टो में से ब्लू चिप क्रिप्टो अगर निकालते हैं, ब्लू चिप यानी कि बिटकॉइन, Ethereum और टॉप एट ऑल्ट कॉइन्स, बाकी जो बचते हैं वो सिर्फ दो सौ सैंतीस बिलियन डॉलर के हैं। पर यहाँ पर एक ज़बरदस्त कंप्रेशन बन रहा है बीटीसी का, बिटकॉइन का, ग्लोबल लिक्विडिटी आ रही है, जिसके चलते हमारे अदर्स ऑल्ट कॉइन जो हैं, Solana, Doge, Bitcoin, Ethereum, Shiba Inu, Bonk, ये तो अच्छा परफॉर्म करेंगे ही, बट जो अदर ऑल्ट कॉइन्स हैं, जो आई थिंक इस समय शायद बत्तीस हज़ार ऑल्ट कॉइन्स मार्केट में सर्कुलेशन में, मैं ये नहीं कह रहा कि सब ऊपर जाएंगे, बट I am sure आपने रैंक बारह हज़ार को नहीं उठाया होगा। At least top two hundred, top three hundred में जो जिनके यूज़ केस अच्छे हैं, जिनमें पंप एंड डंप स्कीम नहीं है, डी वाई डी एक्स की तरह नहीं कि कल बीस परसेंट सप्लाई मार्केट में आ जाएगी, जिनकी टोकनॉमिक्स भी अच्छी है। टोकनॉमिक्स के बारे में मैंने अक्सर कई बार डिटेल में बात की है, अगर आप समझना चाहते हैं अपने फेवरेट ऑल्ट कॉइन के टोकनॉमिक्स तो प्लीज़ कॉमेंट में टाइप कीजिए। तो वो कॉइन ऊपर जाएंगे। क्यों ऊपर जाएंगे? अगर आप यहाँ पर पैटर्न देखें तो 2019-20 की उस मार्केट में जिस स्टेज पर हम आज खड़े हैं, एक डबल बॉटम बना था, एक दो बार एक बॉटम टेस्ट हुआ था, और उसके बाद अगर आप एक पैरेललोग्राम बनाने की कोशिश करें तो ये वो सपोर्ट लेवल थी जहां से बार-बार total market cap excluding top ten, यानी कि छोटे ऑल्ट कॉइन्स की मार्केट कैप बाउंस हो रही थी, और ये वो लाइन थी जहां से वो बार-बार रिजेक्ट हो रही थी। ये जो आर, ये जो आयाम है, ये जो रेंज है, ये ऑलमोस्ट एक डेढ़ साल चली थी। मई दो हज़ार उन्नीस लगा लीजिए और ऑलमोस्ट जून या जुलाई या दिसंबर ऑफ 2020 लगा लीजिए, इतने लंबे चली थी ये। और जब उसने ब्रेकआउट किया तो उसके बाद आप देखिए कि सत्ताईस बिलियन डॉलर से सत्ताईस बिलियन डॉलर से हमने बयालीस बिलियन डॉलर का सफ़र, चौदह सौ परसेंट, चौदह गुना रिटर्न मुश्किल से चार पाँच महीने में कवर कर लिया था। ये छोटे ऑल्ट कॉइन्स की टोटल मार्केट कैप है, यानी कि गए से गए ऑल्ट कॉइन चौदह गुना हुआ था छः महीने के अंदर। Can you believe it? मैं जब आपको कहता हूँ कि चेहरे पिघलाने वाला पंप अभी आना है छोटे ऑल्ट कॉइन्स में, जिसके लिए आपने रिस्क लिया था, जिसके लिए आपने इतने सालों तक वेट किया था, आपने आ, कुछ लोगों ने, आपने नहीं, कुछ लोगों ने गलती करी कि उन्होंने मार्केट में एंटर ही 2021 में किया, 22 में किया, जिसके बाद एक लंबी बियर मार्केट शुरू हो गई थी, जिसके बाद ये लगातार ये ऑल्ट कॉइन्स की मार्केट कैप पाँच सत्तावन पाँच सौ सत्तर बिलियन डॉलर से इक्यासी बिलियन डॉलर पर आ गई थी। पर वो इक्यासी बिलियन डॉलर का जो सपोर्ट लेवल है, डबल बॉटम है, ठीक उसी तरह से जैसे 2019-20 में बना था, वो खत्म हो चुका है। उसके ऊपर जो पैरेलल लाइन है, जो जो रेजिस्टेंस बनती थी, वो ब्रेक हो चुकी है। रेजिस्टेंस ब्रेक होने के बाद इस लाइन को हम दोबारा से सपोर्ट टेस्ट भी कर चुके हैं, जैसा कि एग्जैक्टली 2020 के जुलाई में हुआ था। और 2020 के जुलाई के बाद आप सोच सकते हैं कि कोई मुश्किल से ही हफ्ता जाता था जब 30-40% पंप नहीं होता था crypto total market cap excluding top ten cryptos. अब आप सोच लीजिए कि हम उसी दहलीज पर, ये जुलाई वाला जो दहलीज है, इसी दहलीज पर इस समय खड़े हैं कि रेजिस्टेंस भी टूट चुका है। उसके बाद रेजिस्टेंस वाली लाइन को हम सपोर्ट की तरह भी टेस्ट करने आ चुके हैं। वैसे मैंने अगर पहले टॉप तक देखा था, दूसरे टॉप तक जाऊं तो अट्ठारह गुना, जो 22 नवंबर में आया था। तो मतलब ऑलमोस्ट एक साल भर में हम 22 गुना और सात आठ महीने में हम 14 गुना हुए थे दोस्तों। ऑल ऑल्ट कॉइन्स, इसमें ऐसा नहीं कि कुछ शिट कॉइन हटा दिए गए हैं या सिर्फ ये गेमिंग कॉइन्स की बात हो रही है, यहाँ पे सिर्फ एनएफटी कॉइन्स की बात हो रही है, यहाँ पे सिर्फ मार्केट प्लेस की बात हो रही है, यहाँ पे सिर्फ डेक्सेस की बात हो रही है। All alt coins except the top ten crypto currencies चौदह से अट्ठारह गुना रिटर्न उन्होंने दिया था नॉन स्टॉप। और हम आपको टेक्नीशियन होने की ज़रूरत नहीं, आप देख सकते हैं हम उसी दहलीज पर खड़े हैं जो दहलीज हमारी ये शुरुआत हुई थी जुलाई 2020 में। अब आप सोच लीजिए फैमिलियर टाइम है, ये रिग्रेशन बैंड ब्रेक हो रहा है, ये रेंज ब्रेक हो रही है। इसीलिए मैंने आपको हमेशा कहा है कि ज़्यादा पेशेंस आपने बहुत दिखाई है, इसमें कोई डाउट नहीं है। आप कई सालों से कई ऑल्ट कॉइन्स को लेकर बैठे हुए हैं, पर ज़्यादा लालची मत बनिए इस समय। प्रॉफिट बुक कीजिए, कोई बुरी वाली बात नहीं है। Nobody has gone bankrupt in booking profit. और हमेशा एक चीज़ और याद रखिएगा, इस महाबुल रन के अंदर भी 30-40% के डंप आए थे बहुत सारे ऑल्ट कॉइन्स में, बहुत सारी बार। तो आपको फिर से मौके मिलेंगे जब आपको लगे कि यार, और आपके सामने ही वैसे चांस आने वाला है, आप खुद हैरान होंगे कि यार रोहित कहता था बट ये कि मेरा फेवरेट ऑल्ट कॉइन पिछले एक हफ्ते में 100% उठ गया है, 150% उठ गया है, मैंने तो अपेक्षा भी नहीं की थी। जब आपके मन में ऐसी भावना आए, मतलब ऐसा कोई बोलता नहीं बट अरे यार सही रिटर्न आया यार, ऐसी वाली भावना आए तो प्लीज़ प्रॉफिट बुक करें। पूरा मत बेचें, 10% बेचें, 20% बेचें। जैसे अगर आपको याद हो 2 साल पहले मैं आपको ये कहा करता था कि अगर आपके पास सौ डॉलर पड़े हैं और आपको Ethereum खरीदना है तो अभी सौ डॉलर के मत खरीदिए, दस डॉलर के खरीदिए। दस डॉलर के तब खरीदिए जब पाँच परसेंट प्राइस डिप होगा, फिर और दस डॉलर के तब खरीदिए जब प्राइस पॉइंट प्राइस दस परसेंट और डिप होगा। सेम स्ट्रैटेजी आप सेल के लिए कीजिए, दस परसेंट सेल कीजिए, दस परसेंट और सेल कीजिए जब प्राइस पाँच परसेंट अप होगा, एंड सो फोर्थ, राइट। अब यहाँ पर कुछ ऑल्ट कॉइन्स के बारे में बात करेंगे जिनके बारे में हमने अक्सर बात की है पहले, जिनके बारे में हमने उन जिनको एक मॉडल या जिनको एक बेसिक एग्जाम्पल ऑल्ट कॉइन्स की तरह ट्रीट किया है। और अब मैं जो अपनी अतिशयोक्ति, मैंने जो आपको एक अपनी थीसिस बताई थी कि टोटल क्रिप्टो ऑल्ट कॉइन्स की जो मार्केट कैप है उसमें बूम आने वाला है, मैं उदाहरण की तरह से पेश करूंगा कि कैसे कैसे इनमें से कुछ एक हमने जो प्रिडिक्शन या कुछ एक गेसेस अभी हाल ही में 2-3-4 हफ्तों में किए हैं, वो हम वो अपनी शेप लेने लगे हैं। और ये हमारी एक तरह से वैलिडेशन भी है कि जो overall total crypto market cap है वो 14, 20, 50 गुना रिटर्न के लिए तैयार हो रही है, क्योंकि मार्केट में ग्लोबल लिक्विडिटी आ रही है। तो मैं अपने आपको कुछ एग्जांपल दिखाऊंगा। हम पिछले कुछ दिनों से, कुछ हफ्तों से बात करते आ रहे हैं मेरिट सर्किल के बारे में, जिसका नाम बीम हो गया है। हम बात करते आ रहे हैं Ethereum के बारे में। हम अब Ethereum ही देख लीजिए, हम पच्चीस सौ डॉलर के थे, इस समय तीस तीन हज़ार डॉलर के हैं। दो हफ्ते में सब कुछ हुआ है। तो सबसे बड़ा जो बाप ऑफ ऑल्ट कॉइन्स है Ethereum, उसने 25% रिटर्न दिया है पिछले 2-3 हफ्तों में। That is a starter. हमेशा Ethereum जो रिटर्न देता है, रिस्की ऑल्ट कॉइन्स उससे कहीं गुना ज़्यादा रिटर्न देते हैं। तो जितना आप रिस्क लेना चाहते हैं, मेरे रूल्स आपके रूल्स नहीं है, मेरा रिस्क आपका रिस्क नहीं है। मैंने एक मॉडल पोर्टफोलियो के लिए एक रिस्क पोर्टफोलियो बनाया था जो मैंने आपको जिसके बारे में बताता रहता हूँ। मैं उसके बारे में प्राइस अपडेट भी आपको देता रहूँगा, जिसमें हमने Ethereum, Avalanche, Polygon, Beam, C D five, COTI, U N K G D और डी जी आई गेम। और इसमें मैं ऐड करता जा रहा हूँ, ये मॉडल हैं, ये आपको नहीं खरीदने हैं। क्यों? क्योंकि मैं आपको बताता भी हूँ। बीम के बारे में हमने ट्वीट किया था, उस दिन से लेकर बीम करीब करीब अगर हम देखें तो ऑलमोस्ट डबल हो चुका है। डी जी आई गेम के बारे में हमने ट्वीट किया था। ये मैं ट्विटर पे इसलिए शेयर करता हूँ क्योंकि यूट्यूब में लोग अक्सर समझ नहीं पाते, ट्विटर में आप लिख के बता पाते हैं कि मैं क्यों खरीद रहा हूँ, आप कब खरीदें, आप कब बेचें। तो बीम अगर आप देखें पिछले तीन महीने में दो सौ चौंसठ परसेंट पंप हुआ है, राइट। अभी वंस अगेन आप इसको, आपने अगर उस दिन ट्वीट सुन के या पिछली बार जब मैंने दो महीने पहले बोला था उस तब खरीद लिया था तो अलग बात होती, बट इस समय आप क्यों नहीं खरीदेंगे, कोटी को क्यों नहीं खरीदेंगे? क्योंकि ऑलरेडी सिर्फ सात दिनों में बीस परसेंट, अट्ठाईस परसेंट, चौदह परसेंट पंप हो चुके हैं। It will be a but wait for the dips, remember these alt coins. या हमेशा याद रखिए किसी भी यूट्यूबर द्वारा बताए गए किसी भी ऑल्ट कॉइन्स को मत खरीदें, फोमो में मत आए, क्योंकि सबसे बड़ी इन्वेस्टमेंट तो होती है बिटकॉइन। फिर भी मैं भी यूट्यूबर हूँ, मैं भी आपको फोमो देता हूँ। मैंने एक लाख डॉलर हमारी टीम ने कोटी में डाला था, राइट, नौ फरवरी को, और पचास हज़ार डॉलर डाला था यू एन के जे डी। और ये मैं आपको एक उदाहरण दे रहा हूँ कैसे लोग यूट्यूबर्स की बात सुन के, मेरे जैसे कोई नहीं समझाता है, मेरे जैसे कोई वार्निंग नहीं देता है, मेरे जैसे कोई मना नहीं करता है, बट अगर आपने उस दिन तो छोड़ो, अगर आप, मैं अगर आपको ये ना समझाऊँ तो मेरे, हालांकि मेरे एक लाख डॉलर इस समय एक लाख पैंतालीस हज़ार डॉलर हो चुके होंगे। मैंने बेचा नहीं क्योंकि ऑब्वियसली हम निवेशक हैं इसमें, तो हम थोड़े लंबे समय तक रखेंगे। बट यूट्यूबर आपको क्या बोलेंगे, आप अभी खरीद लो, तो फिर आप नुकसान खाएंगे ना, क्योंकि ऑलरेडी फोर्टी फाइव परसेंट पंप हो चुका है। यू एन के जे डी हमने अगेन नौ फरवरी को ट्वीट किया था ऑन द पीक 94%, और अगर अभी करंट प्राइस पे देखें तो बावन परसेंट है। क्या ये तीस चालीस परसेंट डंप हो सकता है? क्या ये हमारे नौ फरवरी के प्राइस से नीचे जा सकता है? हाँ, तो अगर आप मुझसे प्रभावित हैं या मेरी या आपको बहुत ही फोमो हो रहा है कि अरे रोहित को अकेले कैसे प्रॉफिट हो रहा है, हमें क्यों नहीं हो रहा है, जैसे आप अक्सर यूट्यूबर्स को देख के रिएक्ट करते हैं, तो कोटी और यू एन के जी डी का अलर्ट लगा लीजिए। जिस प्राइस में मैंने ट्वीट किया था उस प्राइस का अलर्ट लगा लीजिए, तब खरीदना, और वो प्राइस आएगा, ये हमेशा याद रखिए। बहुत लोग कम आपको बताएंगे क्योंकि अक्सर लोग क्या करते हैं, शो ऑफ करते हैं, देखो मैंने खरीद लिया अब आप भी खरीदो। मैं मैं जानता हूँ इस ट्वीट पर जो मैंने ये ट्वीट लिखी है इस पर फोर्टी फोर रीट्वीट्स आए हैं, यानी कि हज़ारों लोगों तक ये ट्वीट पहुंची होगी, सैंतीस हज़ार नौ सौ टू बी प्रिसाइज। तो मैं नहीं चाहता कि सैंतीस हज़ार नौ सौ लोग गलत डिसीजन लें ये सोच के कि रोहित को प्रॉफिट हुआ तो हमें हमें भी प्रॉफिट होना चाहिए। आपको भी होगा, बट मुझे शायद लॉस हो जब ये प्राइस डंप करेगा, तो मैं चाहूँगा मुझे लॉस हो जाए, अच्छी बात है। आप इस एलिवेटेड प्राइस पर, इंक्रीज प्राइस पर ना खरीदें, इसलिए मैं इस पर दो चार मिनट एक्स्ट्रा बिता रहा हूँ। हाँ, एक चीज़ और है, अगर आपने कोटी मेरे साथ खरीदा था नौ फरवरी को तो आप इस समय प्रॉफिट बुक करें, क्योंकि इस समय डबल टॉप बन रहा है। दिस कुड बी वैसे डबल टॉप वैलिडेट भी हो सकता है, इसलिए मैंने वन वन सिक्स सेवन पे लाइन बनाई है। वन वन सिक्स सेवन जाके मतलब यानी कि डबल टॉप इनवैलिडेट हो जाएगा, प्राइस और ऊपर जाएगा। बट अगर आपको zero point nine, zero point zero nine दिखता है तो फिर आप मान लीजिए कि डबल टॉप बन रहा है, हेड एंड शोल्डर बन रहा है, प्राइस डंप करेगा, काफ़ी तेज़ी से डंप करेगा, पॉइंट फाइव फाइव तक प्राइस जा सकता है। अगर आपने नहीं खरीदा तो आप पॉइंट फाइव फाइव का अलर्ट लगा सकते हैं। अगर डबल टॉप वैलिडेट होता है तो प्राइस डेफिनेटली वहाँ जाएगा। Same for U N K G D also.
और दोस्तों मैं ये कोटी, U N K G D इनकी बात क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि इसके अध-, अक्सर मैं as a YouTuber, as an influencer आपको बताता हूँ कि मैं या तो फाउंडर्स को जानता हूँ या मैंने अच्छी रिसर्च करी, मुझे किसी ने अप्रोच किया कि आप इस, इसके बारे में वीडियो बनाएं, मैंने कहा मैं नहीं बनाता हूँ, मैं किसी प्रोजेक्ट को, अ, एंडोर्स नहीं करता हूँ, बट उन्होंने कहा देख के देखिए, फिर मैंने देखा, फिर मुझे लगा टोकनॉमिक्स अच्छे हैं तो मैंने कहा खरीद लेते हैं। <laughs> इस केस में मैं बात कर रहा हूँ और मेरी रिस्क एपेटाइट आपके बराबर नहीं है, मेरी रिस्क एपेटाइट आपसे लाखों गुना ज़्यादा है, क्योंकि मेरा को पोर्टफोलियो का एक बहुत बड़ा हिस्सा बिटकॉइन के अंदर स्पॉट पे है, एक छोटा हिस्सा बिटकॉइन के अंदर, अ, बॉट ट्रेडिंग पे टेन एक्स लीवरेज पे लगा हुआ है, और उसके बाद कुछ हिस्सा Ethereum पे, कुछ सोलाना पे, और बहुत ही कम हिस्सा इन कॉइन्स पे, जैसे कि फॉरगॉटन प्लेलैंड एक अच्छी गेम है जो कि बीम के ऊपर ही बनी है। इसके बारे में मैं इसलिए बात कर रहा हूँ क्योंकि जैसे मैंने आपको कहा कि Forgotten Playland is a just a project, but वो बीम के ऊपर प्रोजेक्ट लॉन्च हो रहा है और इन लॉन्च पैड्स को सबसे ज़्यादा फ़ायदा मिलता है जब इन लॉन्च पैड्स के ऊपर नए प्रोजेक्ट लॉन्च होते हैं, जैसे कि सी डी फाइव के ऊपर नए प्रोजेक्ट लॉन्च होते हैं, एवालांच के ऊपर नए प्रोजेक्ट लॉन्च होते हैं, पॉलीगॉन मैटिक के ऊपर, अ, लॉन्च होते हैं। अब यहाँ पर अगर हम देखें तो बीम पर ये बड़ा प्रोजेक्ट लॉन्च हुआ, बहुत लोग इसके बारे में बात कर रहे हैं, अच्छी गेम है, क्वालिटी गेम की बहुत अच्छी है, गेम आने वाली है। इस एंटीसिपेशन में ही बीम, बीम जो है दो सौ सड़सठ परसेंट पंप हो चुका है और उसकी मार्केट कैप बहुत खतरनाक दो बिलियन डॉलर के आसपास जा चुकी है, जो कि अवलांच की अगर हम देखें, इतना बड़ा, इतना पुराना, इतना म-, मतलब मजा हुआ प्रोजेक्ट है, उसकी चौदह बिलियन ही है। तो क्या बीम दस बिलियन पे जा सकता है? मैं ये नहीं कह रहा इम्पॉसिबल है, बट बीम काफ़ी पंप कर चुका है, बीम को थोड़ा सा करेक्शन लेना चाहिए। बट सी डी फाइव उतना पंप नहीं हुआ, सी डी फाइव भी एटी नाइन परसेंट पंप हुआ है, सी डी फाइव पर भी बहुत सारे प्रोजेक्ट आए हैं। बट हाँ, अब यहाँ पर एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंटली समझते हैं, C D five, Beam, B S C pad, ADA pad, right, games on, इन पर प्रोजेक्ट अभी आ गए हैं या और आने हैं? ये एप टर्मिनल, ये सब जो मैं गेम्स बता रहा हूँ, ये तो सिर्फ शुरुआत है। असली प्रोजेक्ट कब आते हैं? What is that season when launch pad start making money? Launch pads में दस गुना, बीस गुना, तीस गुना उनके टोकन्स में तब पंप आता है जब मार्केट के अंदर अंधा पैसा आने लगे। क्या मार्केट में अंधा पैसा आने लगा है? मैं आपको आंसर बोलूंगा हाँ, अभी से। क्या हमें अभी लॉन्च पैड में क-, इन्वेस्ट करना चाहिए? नो, हमें लॉन्च पैड के करेक्शंस का वेट करना चाहिए। क्या लॉन्च पैड में बड़ा करेक्शन आएगा? I don't know. Launch pad में बड़ा करेक्शन आ भी सकता है, हो सकता है नहीं भी आए, बट मैं इसलिए कह रहा हूँ कि लॉन्च पैड के अंदर पैसे आने शुरू हो गए हैं क्योंकि हमारा जो total altcoin market cap है।
वो ब्रेकआउट हुआ है। जैसे मैंने आपको वीडियो की शुरुआत में कहा, टोटल ऑल्ट कॉइन्स का मार्केट का ब्रेकआउट होने का मतलब है ऑल्ट कॉइन्स के अंदर, शिट कॉइन्स के अंदर, पिट कॉइन के अंदर, बेकार कॉइन्स के अंदर भर भर के पैसा आएगा। और उसका सबसे ये आ, उसका सबसे बड़ा कारण है global liquidity. Global liquidity, global पैसे की छपना, ग्लोबल रेट कट, इन सब की शुरुआत हो चुकी है। जापान के अंदर, चाइना के अंदर, यूएस के अंदर होने वाली है, वगैरह वगैरह। इसलिए दोस्तों मैंने अपने ऑल्ट कॉइन्स में पोजीशन लेनी तीन चार हफ्ते पहले शुरू कर दी थी। आपसे भी मैं शेयर करूंगा, जो मेरी पोजीशंस है उन पे आज से तीस परसेंट डाउन का अलर्ट लगा लीजिए। I I can assure you कि वो प्राइस ज़रूर जाएगा, क्योंकि मार्केट इतनी वॉलेटाइल है। वेट कीजिए बिटकॉइन को अभी या पचपन हज़ार डॉलर से डंप लेने का, बिटकॉइन डंप लेगा, दस परसेंट डंप लेगा, हो सकता है पचपन हज़ार से पचास हज़ार तक जाए। तो सोचिए सीडीफाई, बीम, ये सब कितना डंप लेंगे, शायद तीस परसेंट, शायद चालीस परसेंट, हो सकता है मेरा बाइंग प्राइस भी निकल जाए। And that is the thing. अब आप कहेंगे फिर तुम बेच के प्रॉफिट क्यों नहीं बना लेते, क्योंकि मैंने अपने गोल सेट किए हुए हैं, राइट। वो मेरा गोल जब अचीव होगा तो मैं प्रॉफिट बुक कर लूंगा, नहीं तो मैं परवाह नहीं करने वाला कि आज पैंतालीस परसेंट जंप है, आज पचास हज़ार डॉलर का प्रॉफिट है, कल दस हज़ार डॉलर का नेगेटिव लॉस हो जाएगा, क्योंकि लिक्विडेट थोड़ा ना होगा, मैंने तो स्पॉट पे खरीदा है, राइट। तो ये मेरा थीसिस है मेरे उन रिस्क शिट कॉइन्स के बारे में, लॉन्च पैड कॉइन्स के बारे में, ऑल्ट कॉइन्स के बारे में, जिनसे मैं रिस्क ले रहा हूँ। और हमेशा याद रखें ये सब ऑल्ट कॉइन्स मेरे पोर्टफोलियो का एक अंश मात्र हैं, क्योंकि सेफर साइड अपने बच्चे के भविष्य के लिए, अपने पिताजी की तरफ वफादार रहने के लिए, उनकी सिखाई चीज़ों को याद रखने के लिए मैंने अपना अधिकतर क्रिप्टो इन्वेस्टमेंट्स बिटकॉइन में किया है, वो भी नॉन लीवरेज, और उसका एक छोटा सा हिस्सा बॉट ट्रेडिंग के अंदर लिया है दस एक्स लीवरेज पे, जो मैं आपको हर अक्सर दिखाता रहता हूँ OKX और बिटगेट पर, और उसका भी एक छोटा सा हिस्सा जो है वो ऑल्ट कॉइन्स में और रिस्की एसेट्स में मैं डाल रहा हूँ। तो याद रहे, समरी ये है कि क्रिप्टो की total alt coin market cap burst होने वाली है, बड़ा पंप आने वाला है। हो सकता है उससे पहले एक डंप आ जाए, हो सकता है पंप के बाद डंप आए, that nobody can predict. But मैं आपसे ये चीज़ें शेयर करता रहूँगा। इसके लिए आपको हमारे ट्विटर को भी फॉलो कर लेना चाहिए। इसके लिए आप, और हाँ, मैंने आपको एनवीडिया के बारे में एक चीज़ बोली थी। बुधवार को एनवीडिया के क्यू फोर अर्निंग्स आने वाली है। अब ये बहुत इंटरेस्टिंग इसलिए है क्योंकि एनवीडिया जो कि करीब करीब 700 बिलियन डॉलर्स की कंपनी हुआ करती थी छः महीने पहले, वो ढाई तीन गुना होकर 1.8 ट्रिलियन डॉलर की मार्केट कैप जा चुकी है। ये इतिहास में सबसे बड़ा वैल्यू पंप है इन सिक्स मंथ्स, राइट। इसने और अमेजॉन और गूगल को भी पछाड़ दिया है। तो अब क्या होगा, अपने दो सिनेरियो हैं। अगर एनवीडिया की अर्निंग्स अच्छी नहीं आई तो S and P five hundred dump करेगा। S and P five hundred stock market में एनवीडिया की अच्छी खासी वेटेज है और एनवीडिया के पंप के चलते ही S and P five hundred कहीं ना कहीं जोश में था, वरना गूगल और अमेज़न तो ठीक ठाक परफॉर्म नहीं कर रहे हैं as a stock, right. But अगर कहीं ना कहीं एनवीडिया की अर्निंग अच्छी आती है, अपेक्षा से भी अच्छी आती है, तो S and P five hundred और पंप करेगा। मैं आपको कहूँगा दोनों ही सिनेरियोज में बिटकॉइन के लिए अच्छा है। अगर S and P five hundred dump करता है, यानी कि लोग एनवीडिया और एप्पल और ये सब बेचते हैं, तो वो पैसा कहाँ डालेंगे? वो बिटकॉइन में डालेंगे, राइट। अगर S and P five hundred pump करता है और एनवीडिया के रिजल्ट अच्छे आते हैं, तो लोगों में और मोमेंटम बनेगा कि यार S and P five hundred और नए ऑल टाइम हाई पर जा रहा है, तो मार्केट में और जोश आएगा। इवेंचुअली 2024 और 25 में स्टॉक्स में, क्रिप्टो में भर भर के, ऑल्ट कॉइन्स में इतना भर के पैसा आने वाला है जो आपकी अपेक्षा से बाहर है। तो इसलिए स्ट्रांग रहिए, मेरे तरीके से कमिटेड रहिए, चाहे मैं गोवा में हूँ, चाहे मेरे दोस्त बीच पर इंजॉय कर रहे हों, फैम कुछ भी हो, बट मैं हमेशा आपके लिए समय निकालता हूँ। आप भी थोड़ा सा अपना आ, प्यार वापस दीजिए। I think don't be very selfish also, क्योंकि ये भी बहुत कर्म भी, कर्मा भी बहुत बड़ी बिच है। आपका फ़र्ज़ बनता है इस चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन दबाना और सबसे इंपॉर्टेंट नीचे कमेंट्स में जाके पढ़ना कि लोगों ने क्या अपने विचार व्यक्त किए हैं। मेरे भी विचार देखिए, मैं कई लोगों के कमेंट के रिप्लाई करता हूँ। आप लोगों की हेल्प कीजिए कि लोग मार्केट को, इन्वेस्टमेंट्स को किस तरीके से देख रहे हैं, लोग किस ऑल्ट कॉइन्स के बारे में बात कर रहे हैं। लोग कुछ तो अफवाह उड़ाने भी आते हैं कि बिटकॉइन अब बत्तीस हज़ार पे जाएगा, राइट। कुछ ओशो टॉक्स करके कुछ मैं देखता हूँ नीचे कमेंट में, किसी का किसी के अगेंस्ट नहीं जाना चाहता, बट आप जो भी आपका अच्छी बात है, आप आपका ओपिनियन है, मैं आपके ओपिनियन की भी तिरस्कारी नहीं कर रहा हूँ, बट मैं बोल रहा हूँ किसी का ओपिनियन पढ़िए, बट अप, अपना ओपिनियन बनाइए। आपको क्या लगता है कि क्या रोहित शर्मा गलत है, रोहित शर्मा सही है? और मैं तो देखिए, मैं तो सिर्फ एक यूट्यूबर हूँ, मैंने तो सिर्फ बिटगेट पर एक लाख चौंसठ हज़ार डॉलर का प्रॉफिट बनाया और मेरे मेरे कम्युनिटी ने, छोटी सी कम्युनिटी पाँच सौ चौरानवे लोगों ने दो लाख डॉलर का प्रॉफिट बना लिया है। तो मेरे वक्तव्य से, मेरे ओपिनियन से क्या फ़र्क पड़ता है? और वो भी हमने ये प्रॉफिट बनाया है सिर्फ बिटकॉइन और इथीरियम के ऊपर, हमने बिल्कुल रिस्क नहीं लिया। हार्डली पिछले तीस दिन में हमने इतना प्रॉफिट बनाया है। So I think that shows कि कहीं ना कहीं अपना पर्सनल ओपिनियन, अपनी पर्सनल रिसर्च होना, अपनी पर्सनल जिद होना, राइट, कहीं ना कहीं हेल्प करता है। So I think I suggest you also to have your personal opinion, इन लोगों की तरह जिन्होंने मेरा ओपिनियन माना या नहीं माना, बट अपनी खुद की ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी बनाई। अल्टीमेटली इस चैनल का <clears throat> काम है देना। मैं आपको गिव अवे सवाल पूछता हूँ, जैसे आज किसी खत्री भाई को हमने दिया है इनाम, मैं नाम भूल गया, सॉरी, माफ़ी चाहूँगा। तो राइट, सो आई थिंक आप भी अपनी पूरी स्ट्रैटेजी बनाइए। ये चीज़ है कि हम बुलिश हैं, बट आपको क्या खरीदना है, कितना बिटकॉइन परसेंटेज रखना है, कितना इथेरियम में परसेंटेज डालना है, कितना ऑल्ट कॉइन्स में डालना है, कितना ट्रेड में डालना है, ये आपकी स्ट्रैटेजी। कितना पैसा आप गंवा सकते हैं, कितना पैसा आपको बनाना है, उसके हिसाब से रिस्क लीजिए। रिस्क रिवॉर्ड रेशो डिसाइड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब आपको मैंने यहाँ पर एक पिविटल पॉइंट बताया था, एक टोटल मार्केट कैप मैंने बताई थी of excluding top ten alt coins.
उसका कितना बिलियन डॉलर का लेवल था जो अभी हमने रेजिस्टेंस ब्रेक किया है, ताकि अगली बार हम उस रेजिस्टेंस पे जाते हैं ट्रेडिंग व्यू पर आप खुद देख सकें, जिसको ब्रेक करने के बाद total crypto market excluding top ten के किस लेवल को हमने रेजिस्टेंस लेवल को तोड़ा, जिसके बाद मैं महा बुलिश हो गया हूँ, जिसके लिए मैंने ये 25 मिनट की वीडियो आपके लिए बनाई, जिसको देखने के बाद वो लेवल आप कमेंट करके बताइए ताकि हम सब उस पर निगाह रखें। और अपना यूएसडीटी एड्रेस डालना मत भूलिए, अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद, जय हिंद।